Resistivities of some common substances at 20 degree Celsius. तो यहाँ पे हम जो टेम्परेचर है 20 डिग्री सेल्सियस पर रेजिस्टिविटी बताएंगे कुछ मेटल्स की या कुछ मटेरियल्स की। तो यहाँ पे देखते हैं Conductors जो है, ये जितने भी हमारे ये सब क्या है हमारे Conductors की कैटेगरी में है। तो यहाँ पे जो सबसे पहला पॉइंट है सिल्वर है। तो सिल्वर की जो होती है रेजिस्टिविटी बहुत कम होती है, जिससे वहाँ पे जो करंट बहुत जल्दी फ्लो करता है। मतलब जिसकी रेजिस्टिविटी कम होगी, रेजिस्टिविटी मतलब क्या होता है, रुकावट करना, किसी चीज़ को रोकना। तो जितनी कम रुकावट होगी उतना ही वहाँ पे क्या होगा, Electricity फ्लो करेगी, वहाँ पे उतनी जल्दी electrons फ्लो करेंगे। तो जो सिल्वर हमारा जो है मेटल है वो क्या वहाँ पे करंट बहुत जल्दी फ्लो करता है। बट यहाँ पे एक क्वेश्चन बनता है, अगर सिल्वर यहाँ पे जल्दी फ्लो करता है तो हम घर की वायर सिल्वर की क्यों नहीं करते? क्योंकि सिल्वर जो होता है वो क्या होता है, कॉस्टली होता है। इसलिए हम यहाँ पे कॉपर की वायर यूज़ करते हैं। कॉपर हमारा सेकंड नंबर पे है, जिसमें क्या लिखा है one point six nine into ten की power minus eight ohm. Resistivity की हमारी जो यूनिट होती है ओम होती है, इसलिए यहाँ पे जितनी भी हमारी जो हमने यूनिट ले रखी है वो ओम की ले रखी है। तो कॉपर के बाद हमारा आता है एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की वायर होती है और कॉपर की वायर होती है, ठीक है। फिर हमारा आता है टंगस्टन। टंगस्टन को हम किस में यूज़ करते हैं? टंगस्टन को हम बल्ब के फिलामेंट में यूज़ करते हैं, यहाँ पे हीटिंग इफेक्ट बढ़ता है और वहाँ पे हमारा बल्ब ग्लो करता है। उसके बाद ये नीचे आयरन ये सब हमारे आने लगे हैं। और एलोएज में हमारे क्या आते हैं, मैग्नेनिन, कॉन्स्टेंटेन और निक्रोम। निक्रोम हमारा क्या होता है, निक्रोम हमारा हीटिंग इफेक्ट में काम आता है, जैसे कि हमारा हीटर हो गया और प्रेस हो गया, तो वहाँ पे क्या होता है निक्रोम वायर होते हैं, वहाँ पे क्या होता है हीटिंग इफेक्ट काम करती है, प्रेस में भी काम करती है। और हमारे जो हीट हीटर जो होते हैं जो हम ठंड में लगाते हैं गर्मी के लिए, वहाँ पे भी क्या होते हैं निक्रोम के एलिमेंट्स होते हैं। ये हमारे सेमीकंडक्टर हैं जर्मेनियम सिलिकॉन। इसमें अगर हम करंट बढ़ाएंगे जब भी हमारी कंडक्टिविटी बढ़ेगी, और नहीं तो इसमें नॉर्मली करंट फ्लो करते हैं, नॉर्मल electrons मूव करते हैं। Insulators तो हमें पता है जहाँ पे electrons मूव ही नहीं करते, जैसे glass, paper, diamond, hard rubber और इबोनिट रोड हो गई। इबोनिट रोड हमारी क्या होती है, एक हार्ड रबड़, हार्ड रबड़ होती है, इसको हम क्या बोलते हैं, इबोनिट बोलते हैं, ठीक है। ये हमारा कुछ यहाँ पे कुछ पॉइंट्स थे जो हमें पढ़ने काफ़ी ज़रूरी थी। ऐसा क्यों होता है कि हम कॉपर वायर यूज़ करते हैं Electricity कंडक्ट करवाने में, और ये निक्रोम का क्यों नहीं यूज़ करते, और निक्रोम का हम क्यों यूज़ करते हैं हीटिंग इफेक्ट में, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।